बजे की क्लास में हम लोग भाई आ गए हैं और मुझे जल्दी से बच्चों बता दीजिएगा, क्या मेरी आवाज़ आपके पास तक पहुँच पा रही है? आप मुझे सुन पा रहे हैं? तो बच्चों मुझे जल्दी से बताइएगा, क्या मुझे आप सुन पा रहे हैं? साइमा बेटा नमस्ते, श्वेता नमस्ते बेटा, अंशिका नमस्ते, गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है भाई। अंशा राहुल बेटा good evening, Jayashree good evening बेटा नमस्ते। बीपीएससी का एग्जाम फिर से पोस्टपोन्ड हो गया, कोई बात नहीं है, परेशान बिल्कुल मत होइए, परेशान होने की जरूरत नहीं है। पोस्टपोन्ड हुआ है, खत्म नहीं किया गया है, है कि नहीं? कुछ दिन आगे बढ़ा दिया गया है ना, हाँ कुछ दिन आगे बढ़ा दिया गया, ठीक है। एक मैं ऐसे कहूंगा कि एक मौका मिल गया हम लोगों को अपने आप को फिर से तैयार करने का। अली सिद्दीकी बेटा नमस्ते, श्रीनू नमस्ते बेटा, ठीक है। तो उसको लेकर परेशान कतई ना हो बच्चे, पोस्टपोन्ड हो गया कोई बात नहीं है, हमें थोड़ा और समय मिल गया पढ़ाई करने का, हमें थोड़ा और समय मिल गया अपने आप को रिवीजन करने का। मनीष नमस्ते बेटा, पूजा नमस्ते, गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है बच्चे। मैं बिल्कुल ठीक हूं बेटा, मैं बिल्कुल ठीक हूं और इस उम्मीद के साथ कि आप भी बिल्कुल ठीक होंगे। शिखा बेटा नमस्ते, खुश रहो बच्चे, गुड इवनिंग। शुभम नमस्ते बेटा, आदित्य नमस्ते, बहुत दिनों बाद आदित्य से मुलाकात हुई भाई। माधुरी बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग, बहुत बहुत स्वागत है बच्चों। अन आकांक्षा नमस्ते बेटा, गुड इवनिंग। चलो तो देखो हम लोग आ, सोनू नमस्ते बेटा, राजा बाबू नमस्ते, गुड इवनिंग। चलो तो मैं आपको बता रहा हूं, मैंने कल से शुरुआत किया भारतीय राज्य व्यवस्था को लेकर, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को लेकर, भारतीय संविधान को लेकर। हाँ बेटा सोनू, पता चला बीपीएससी का एग्जाम फिर पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। अक्षरा बेटा नमस्ते, कोई दिक्कत नहीं बेटा, उसको लेकर बिल्कुल परेशान मत हो। क्यों परेशान होते हो, एग्जाम तो होगा, ठीक है, एग्जाम तो होगा, ठीक है, अब एक महीने बाद सही, पंद्रह दिन बाद सही, दो महीने बाद सही, तो इसका फायदा उठा लिया जाए, रिवीजन कर लिया जाए। हिस्ट्री का भी रिवीजन करते चलिए और साथ साथ अब तो देखो पॉलिटी का भी एक बड़ा सेगमेंट पूरा हो जाएगा, यानी दो सब्जेक्ट इतने मजबूत हो जाएंगे हमारे कि हम जब एग्जाम में जाएंगे। नहीं देखो बेटा राहुल, राहुल मैं फिर से एक बार बता दूं आप लोगों को, आ, माधुरी बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग।
सीमा बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। ठीक, नहीं कोई कोई टेंशन ना लो बच्चों, पहली बात तो ये कोई टेंशन ना लो, फर्स्ट पहली पहली प्राथमिकता ये रखो। दूसरी प्राथमिकता स्ट्रेटेजी जो है आपकी वो वही बनाकर रखो जो आपने बनाया हुआ है। मतलब हम पूरी थॉरोली पढ़ेंगे, पूरे टॉपिक को पढ़ेंगे, ठीक है बच्चे, पूरे टॉपिक को पढ़ेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। और जब हम पढ़ाई करते हैं पूरे टॉपिक को पूरा एनालिसिस करते हुए, तो हम एक तरीके से मेंस भी पढ़ रहे होते हैं, है ना। जब हम पूरा डिस्क्रिप्शन कर रहे होते हैं, पूरा व्याख्या के साथ पढ़ रहे होते हैं, तो हम लोग तो मेंस भी पढ़ रहे होते हैं। लास्ट मोमेंट पर हम जब आते हैं तो हम उसमें से कुछ पॉइंट पिक कर लेते हैं। बस जब हम किसी पॉइंट को पिक करके याद कर लेते हैं तो वो हो जाता है बेटा प्री, और जब हम पूरे कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं तो वो हो जाता है मेंस। बस इतना ही डिफरेंस है। इसलिए ये सोचो ही मत कि मेंस अलग पढ़ना है, प्री अलग पढ़ना है। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो हम आसानी से मेंस भी क्वालिफाई करेंगे, आसानी से प्री भी क्वालिफाई करेंगे। तो अलग-अलग बिल्कुल मत करो, ठीक है बेटा। आज चंद्रा, शिप्रा बेटा नमस्ते, एमबी के बेटा नमस्ते, शिवांगी नमस्ते बेटा, हाँ शिवांगी नमस्ते, दिनेश बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। चलो राहुल नमस्ते बेटा, आकांक्षा, तो ये तो अच्छी बात है, चलो बढ़िया है, है ना। चलो बच्चों तो बहुत बढ़िया हुआ। आ, देखो जीवन में जो कुछ भी होता है ना वो अच्छे के लिए होता है। मेरा जो अपना मानना है कि जीवन में जो भी घटना होती है बच्चे वो अच्छे के लिए होती है और उसका फायदा मिलता है, ठीक है, ठीक, तो कोई दिक्कत नहीं। करंट अफेयर के लिए बेटा कुछ नहीं करना है। करंट अफेयर के लिए आप पिछले जब भी आपका एग्जाम होगा तो उसके सात आठ महीने पहले वाला जो भी आपका आ, इवेंट है उनको पढ़ते चलिएगा। थोड़ा एम्फसाइज करिएगा कि चार से तीन से चार महीने के बीच की घटनाओं पर ज्यादा एम्फसाइज करिएगा, क्योंकि बहुत पुरानी घटनाओं को आयोग भी याद नहीं रखता है, इतना पुराना कौन लेकर चलेगा, ठीक है, ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब हम लोग अपनी पढ़ाई को करेंगे, ठीक बेटा। खुशबू नमस्ते, आ, ठीक ना, सीमा बेटा नमस्ते, साइमा, साइमा बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। चलो तो हम लोग ने कल से अपनी पॉलिटी की शुरुआत की है और आज हम लोग डेवलपमेंट ऑफ Indian Constitution, भारतीय संविधान के विकास की प्रक्रिया को पढ़ेंगे, ठीक है। देखो भाई, भारतीय संविधान की अगर बात करें, और हम लोग बहुत पुरानी बातों पर नहीं जाएँगे क्योंकि हम लोगों ने हिस्ट्री तो पढ़ी थी अपनी, तो वहाँ पर हम लोगों ने ढेर सारी चीजें पढ़ी थी। एडवेंट ऑफ यूरोपियंस पढ़ा था, अलग-अलग देश आए, अलग-अलग देश ने अपने अलग-अलग क्षेत्रों में अपनी सत्ता को चलाया, सत्ता को चलाने के लिए उन्होंने कुछ अपने-अपने नियम बनाए। वो बात अलग रही कि पुर्तगालियों के नियम बहुत लंबे समय तक नहीं चले, है ना।
ठीक है, फिर दूसरी अगर बात करते हैं तो भाई आ, आ, अगर डचों की बात करें तो उनके भी नियम बहुत ज्यादा दिनों तक नहीं चले। फ्रांसीसियों की बात करें तो उनके भी बहुत नहीं चले। हाँ, जिसके नियम ज्यादा चल गए वो थी आपकी ब्रिटिश कंपनी, वो थी आपकी ब्रिटिश कंपनी, जिसे हम लोग ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम पर जानते हैं, ठीक है ना। चलो भाई, तो हम लोग अपने टॉपिक की शुरुआत करते हैं, पढ़ते हैं। तो ईस्ट इंडिया कंपनी जिसने भारत पर रूल किया लंबे समय तक, ईस्ट इंडिया कंपनी जिसने भारत की सत्ता को लंबे समय तक चलाया और, और वर्तमान भारतीय संविधान पर ईस्ट इंडिया कंपनी के बनाए गए नियमों का और आगे चलकर क्राउन के बने नियमों का प्रभाव दिखाई पड़ता है वर्तमान संविधान में, है ना। क्योंकि एक लंबे समय तक उन्होंने भारत पर रूल किया, सत्ता किया, तो उसके प्रभाव दिखना तय सी बात है, है ना। उनके दिखाओ, उनके ल-, जो, आ, लक्षण है वो तय सी बात है, वो दिखाई पड़ेंगे ही, है ना। चलो भाई, तो ईस्ट इंडिया कंपनी आप सभी लोग जानते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी जिसकी स्थापना की गई, जिसकी स्थापना की गई 31 दिसंबर 1600 को, 31, आ, दिसंबर 1600 को एक कंपनी बनाया गया जिसका नाम हुआ करता था ईस्ट इंडिया कंपनी। अब मेरी बात को समझिएगा, ठीक है। देखिए, कंपनी बन गई थी आपकी बच्चे फिफ्टीन फिफ्टी, नाइन्टी नाइन में, 1599 में। संदीप बेटा नमस्ते। तो कंपनी जिसका नाम ईस्ट इंडिया कंपनी है बच्चे, वो तो बन गई थी 1599 में ही, ठीक है। आशना बेटा नमस्ते, राघव बेटा नमस्ते। चलो, तो कंपनी तो बन गई थी आपकी पंद्रह सौ निन्यानवे में ही, और अब उस कंपनी को आगे चलाने के लिए, उस कंपनी को आगे चलाने के लिए जब एक बड़ा काम किया गया कि भाई अब इस कंपनी को, हाँ, इस कंपनी को एक, आ, वैधानिकता प्रदान कर दिया जाए, एक लीगल सर्टिफिकेट दे दिया जाए, तो 31 दिसंबर 1600 ये वो दिन होगा। आ, बेटा एक बार सिस्टम रिफ्रेश कर लो, एक बार सिस्टम रिफ्रेश कर लो, क्योंकि अगर मैं पूरे सिस्टम को देख पा रहा हूं, है ना, तो क्लास चल रही है, मुझे दिख भी रही है, है ना, क्योंकि मैंने ऑलरेडी अपनी क्लास को दो जगह पर खोल रखा है ताकि किसी तरह का अगर कोई क्लचिंग आता है, कोई ग्लिचिंग आता है तो हम उसको देख पाए, किसी तरह की प्रॉब्लम। तो ऑलरेडी मैंने अपनी क्लास को दो जगह, एक सामने स्क्रीन पर खुला हुआ है ऑलरेडी क्लास, और एक मैंने अपने मोबाइल पर भी चला रखा है ताकि मैं खुद भी देखता रहूं, अगर किसी प्रकार की परेशानी आती है तो वह परेशानी मुझे भी फेस करनी पड़ जाए तो मुझे अंदाजा लग जाएगा। फिलहाल कोई दिक्कत नहीं है, सही चल रहा है, ठीक है। हाँ चलो भाई, ठीक, चलो भाई अपर्णा बेटा नमस्ते। तो 31 दिसंबर 1600 को कंपनी को एक लीगल कपड़ा पहना दिया गया, लीगल कपड़ा। मैं कुछ साधारण शब्दों का प्रयोग करूंगा, परेशान बिल्कुल मत होइएगा, ठीक है। इरफान बेटा नमस्ते।
मैं अपना चश्मा दे दूं? <laughs> बेटा मैं अपना चश्मा अगर आपको दे दूंगा तो मैं पढ़ाऊंगा कैसे बिटिया? साइमा बिटिया रानी ये बताओ कि मैं अगर ये चश्मा उतार दूंगा तो मैं पढ़ाऊंगा कैसे? फिर तो मुझे कुछ दिखाई नहीं पड़ेगा, क्योंकि मेरा ये जो चश्मे का नंबर है ना बहुत ज्यादा है बेटे, बहुत ज्यादा है। ये उतार दूंगा तो अब देख सब सब कुछ काला है दुनिया में, जैसे कहते नहीं है काला अक्षर भैंस बराबर, तो मेरी दशा हो गई है काला अक्षर भैंस बराबर, ये चश्मा उतारते ही। ठीक है, तो अगर मैं इसे आपको दे दूंगा तो मैं कुछ पढ़ा नहीं पाऊंगा बेटा, और आप लोगों के कमेंट भी नहीं पढ़ पाऊंगा। बस इतना लगेगा हाँ कुछ चल रहा है, कुछ मूव हो रहा है, लेकिन वो क्या मूव हो रहा है पता नहीं है। कुछ काले रंग का दिख रहा है, कुछ गुलाबी है, कुछ लाल है, कुछ बैगनी है। ठीक है बेटा, तो इसलिए हमारा चश्मा नमक मत मांगना बेटा, नहीं तो फिर बड़ी दिक्कत हो जाएगी और फिर आप ही लोगों को उंगली पकड़कर हमको रास्ते में लेकर चलना पड़ेगा, चलो भैया पार करा दें, मैं भी ऐसे ऐसे करके चलता चलूंगा। इमरान बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। कविश बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। ठीक, चलो अब हम लोग वापस आ जाएं। कुलसुम बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। अब हम लोग टॉपिक पर वापस आ जाएं। तो हुआ ये कि 31 दिसंबर 1600 को एक कंपनी बनाई गई जिसका नाम हुआ करता था ईस्ट इंडिया कंपनी। और उस वक्त की राहना रानी हुआ करती थी महारानी साहिबा, जिनको एलिजाबेथ कहा जाता था। तो एलिजाबेथ साहिबा ने इस कंपनी को अब एक चार्टर, एक प्रकार का अधिकार पत्र दे दिया, चार्टर दे दिया एक प्रकार का। हाँ यस बेटा, मैं yes I am diabetic patient, बिल्कुल सही कहा बेटा। ठीक है, तो एक प्रकार का चार्टर दे दिया गया और उस चार्टर के साथ ही अधिकार पत्र जिसे कहा जाता है, एक प्रकार का चार्टर दे दिया गया और उससे एक अधिकार दे दिया गया कि ये जो कंपनी है जिसका नाम ईस्ट इंडिया कंपनी है, इस ईस्ट इंडिया कंपनी को पूर्वी देशों के साथ, ध्यान रखिएगा, पूर्वी देशों के साथ, ईस्ट इंडीज के साथ व्यापार करने के लिए, ईस्ट इंडीज के साथ व्यापार करने के लिए पंद्रह सालों का मोनोपोली राइट दिया जाता है। ठीक है, मोनोपोली राइट दिया जाता है, मतलब एक प्रकार का एकाधिकार दिया गया। और वो एकाधिकार, वो मोनोपोली राइट ये है कि यूनाइटेड किंगडम, यूनाइटेड किंगडम जिसमें इंग्लैंड, आयरलैंड, ये सारे देश शामिल हो जाएंगे। तो अब इस कंपनी को एक प्रकार का मोनोपोली राइट दे दिया गया कि भैया सिर्फ और सिर्फ यही कंपनी होगी जो जाएगी। ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करूं, मैं शॉर्ट फॉर्म में नाम लिख देता हूं बेटा, EIC, ईस्ट इंडिया कंपनी। इसकी अगर बात करता हूं बच्चे, हाँ पंद्रह सालों का बेटा अधिकार दिया गया था इकतीस दिसंबर 1600 को। ठीक है, अब देखो इसमें थोड़ा बहुत रानी साहिबा, मतलब अगर रॉयल फैमिली भी इन्वॉल्व है तो उसके पीछे कारण है। इस कंपनी में, ईस्ट इंडिया कंपनी में रॉयल फैमिली भी इन्वॉल्व है, क्योंकि रॉयल फैमिली का भी इंटरेस्ट लगा हुआ है, यानी कि उसका भी पैसा लगा है, उसको भी ढेर सारा प्रॉफिट होने वाला है, तो भाई आदेश दे दिया गया पंद्रह वर्षों का। शुरुआत में बेटा पंद्रह वर्षों का, जो कि आगे चलकर बीस बीस वर्षों का कर दिया जाएगा, अभी नहीं, वो आगे चलकर।
ठीक है। अच्छा, इस कंपनी में स्टॉक होल्डर्स की अगर बात करते हैं इमरान, तो इस कंपनी में 233, ठीक है, ठीक है, अरे बच्चों बहुत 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 शुक्रिया बेटा। ठीक, तो इस कंपनी में करीब 233, 233 कंपनियाँ थी जिन्होंने मिलकर इस कंपनी को बनाया था। ठीक है, आमतौर पर चलो 233-34 वाला फिगर मत याद रखना, लगभग लगभग ढाई सौ, दो सौ पचास छोटी बड़ी कंपनियों ने मिलकर एक बड़ी कंपनी बनाई थी और जो कि भारत से व्यापार करेगी, और वो व्यापार कब तक चलेगा? अगले 15 सालों के लिए चलेगा। तो एक चार्टर दे दिया गया, अधिकार दे दिया गया, ईस्ट इंडिया कंपनी जाएगी व्यापार करने के लिए, कोई और कंपनी नहीं जाएगी। कोई और कंपनी जाएगी इसका मतलब फिर प्रॉफिट उसके पास भी चला जाएगा, और प्रॉफिट उसके पास चला गया बच्चे तो फिर महारानी साहिबा और राजा साहब के भी प्रॉफिट में कहीं ना कहीं बंदर बाट हो जाएगी, और राजा महाराजा क्यों बंदर बाट करेंगे? इसलिए सिर्फ और सिर्फ एक कंपनी जाएगी व्यापार करने के लिए। अब कंपनी को भेज दिया गया। आगे चलकर कंपनी के व्यापार को आगे बढ़ाए रखने के लिए समय-समय पर कुछ अधिकार पत्र जारी कर दिए गए। उनको लेकर कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि जैसे 1726 में आएगा तो 1726 का चार्टर एक्ट जो है वहाँ से परंपरा चल जाएगी 20-20 साल वाली, कोई मतलब नहीं है, उसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो तो व्यापारिक एकाधिकार को बढ़ाने की बात करता है। जैसे जैसे कंपनी भारत में और सत्ता को यानी कि व्यापार के साथ साथ सत्ता में इन्वॉल्व होनी शुरू हो जाएगी, देखिए होगा क्या, अगर आपको याद होगा, हाँ कोई कोई दिक्कत नहीं बेटा इमरान, इमरान देखो मैंने क्या बोला था, कोई दिक्कत नहीं, इसीलिए मैंने आपसे क्या बोला, 233 34 छोड़ दो, जाने दो, जाने दो, उसको जाने दो, लगभग लगभग 250 कंपनी मानकर चलो, ठीक है, क्योंकि आपको कहीं पर ये 233 लिखा मिलेगा, 235 भी लिखा मिलेगा, तो उसको लेकर परेशान मत हो बेटा, ठीक है ना, हाँ ठीक है, उसको लेकर परेशान मत हो, उसको लेकर बिल्कुल परेशान मत होना, फिगर को लेकर, नंबर को लेकर, मोटे तौर पर 250 कंपनियों ने मिलकर ऐसा ऐसा कर दिया। चलो भाई, अब कंपनी आ गई। अब कंपनी जब भारत में आकर सत्ता चलानी शुरू करती है तो देखो हुआ क्या, धीरे धीरे करके कंपनी को, अब कंपनी के नुमाइंदे, कंपनी के कर्मचारियों को भाई प्रॉफिट हो रहा है, नो नॉट प्रॉफिट हो रहा है। और 1757 जो बैटल ऑफ प्लासी होगा, वहाँ से अगर देखेंगे तो अब धीरे धीरे कंपनी और कंपनी के बड़े से लेकर छोटे अधिकारी तक की अगर बात करें तो वो बंगाल के अंदर लूट खसोट मचाना शुरू कर देंगे। इवन हद तो ये हो जाएगी कि इस कंपनी के कर्मचारी व्यक्तिगत तौर पर पर्सनल अपनी एक व्यापार का मतलब होता नहीं, छोटा मोटा व्यापार, वो भी शुरू कर देंगे। वो ऑलरेडी कर्मचारी भी रहेंगे और अपना व्यापार भी शुरू कर देंगे, लूट खसोट मचाना शुरू करेंगे। शुरुआत हो जाएगी सत्रह सौ सत्तावन से।
सत्रह जो बक्सर का युद्ध था, जिसे हम लोग ने पढ़ा था, जो मीर कासिम के साथ होने वाला है, उसके बाद तो पूछिए मत, मतलब क्या बताएँ आपको, इतनी जबरदस्त लूट हो गई। अपना पर्सनल व्यापार तो चल ही रहा था, जिसकी वजह से भाई कंपनी के भी रेवेन्यू को लॉस हो रहा है, कंपनी का रेवेन्यू लॉस हो रहा है तो तय सी बात है कि भाई महारानी साहिबा जो क्वीन है, अब तो महारानी साहिबा नहीं रह गए, अब तो महाराज आ गए, ठीक है, तो कुल मिलाकर रेवेन्यू को लॉस हो रहा है। तो अब इस बातों को ध्यान दिया गया। बंगाल के नवाब से याद होगा कि कासिम के बाद जो है एकदम से प्लासी की लड़ाई के बाद से लूट खसोट बहुत तेजी से बढ़ने लगा था, ठीक है, बड़ी तेजी से बढ़ने लगा। अब इसको लेकर अब कंपनी और संसद दोनों के कान खड़े हुए, यार ये क्या चक्कर चल रहा है, और नजराना अलग चल रहा है। हाँ, नजराना अलग चल रहा है कि भैया गिफ्ट लाओ और ये करो और वो करो, मतलब बहुत बुरी तरह कंपनी के कर्मचारी अपना वेतन तो उठा ही रहे हैं भ्रष्टाचार के माध्यम से, वो मतलब होता नहीं है, अब अलग से भी पैसा मिल रहा है, ऊपर का टेबल जिसे व्हाइट मनी कहा जाए और अंडर टेबल जिसे ब्लैक मनी कहा जाए, दोनों पहुँच रही है। तो तय सी बात है भाई, रहन सहन में परिवर्तन तो आएगा ही आएगा। जब रहन सहन में परिवर्तन आएगा तो लोगों की नजरें भी पड़नी शुरू हो जाएँगी। जब लोगों की नजरें पड़ेंगी तो पैसा आया कहाँ से? अब पैसा आया ये कि साहब चोरी चमारी हो रही है, लूटमार हो रहा है, बवाल हो रहा है। अब इसको लेकर धीरे-धीरे कंपनी और कंपनी के साथ-साथ संसद को लगा ऐसा कि भाई ये तो बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, इसीलिए अब धीरे-धीरे करके अब उस पर एक कानून भारत के अंदर अब कंपनी को रेगुलेट करने के लिए बड़ा जरूरी हो गया था कि कंपनी को रेगुलेट करने के लिए अब एक व्यवस्था की जाएगी और यहीं से भारत में शुरुआत होगा किस चीज का, कानून बनाने का। तो भारत में जो कंपनी के द्वारा कानून बनाया जाएगा वो दो अलग-अलग चरण में बनाया जाएगा, दो अलग-अलग फेज में बनाया जाएगा। एक आपका चलेगा, हम लोग यहां पर देखें, एक चलेगा भाई जिसे कंपनी के द्वारा, ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा जो कानून बनाए जाएँगे, ठीक है। चलो भाई नमस्ते बेटा, नमस्ते, गुड इवनिंग। ठीक, सबको भाई नमस्ते, सबको गुड इवनिंग, सबको भाई बहुत बहुत स्वागत है, बहुत बहुत वेलकम है आप सभी लोगों का। ठीक है बेटा, चलो तो हम लोग बात कर रहे थे अपने इस आ, एक बना आपका जिसमें कानून बनेगा ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा। ये दौर चलेगा आपका 1773 से लेकर इसे अठारह सौ सत्तावन की जगह पर बदल दिया जाए, ये चलेगा आपका 1853 तक, अठारह सौ तिरपन तक। ठीक है, क्योंकि अगला जो अंतिम कानून आएगा कंपनी के द्वारा वो अठारह सौ तिरपन में आएगा। वो बात अलग है कि अठारह सौ सत्तावन तक वो कानून चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सत्रह सौ तिहत्तर से शुरू होकर ये चलेगा आपका अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट तक का आपको दिखाई पड़ेगा, जिसका प्रभाव आपको अठारह सौ सत्तावन तक दिखाई पड़ेगा। ठीक, अठारह सौ अट्ठावन में परिवर्तन किया जाएगा, परिवर्तन का कारण बनेगा रिवोल्ट ऑफ 1857, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। वहां से कंपनी के ऊपर संसद के अधिकार को बढ़ाते हुए एक बड़ा फैसला किया जाएगा, भैया कंपनी जो है शासन करने लायक नहीं हो भैया, तुम लोग बहुत नालायक किस्म के लोग हो तुम लोग, और तुम लोगों से अब सत्ता वापस ले ली जाए। ठीक है, तो सत्ता वापस लेने का काम किया जाएगा, लेकिन अंग्रेज तो जाएंगे नहीं, भारत तो उनकी कॉलोनी के तौर पर रहेगा। इसलिए अठारह सौ अट्ठावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक जो कानून बनेगा वो ब्रिटिश सरकार के द्वारा बनाया जाएगा, जिसे आप कह सकते हो ताज के द्वारा बनाया जाएगा, क्राउन के द्वारा बनाया जाएगा। तो अब वहां से दो प्रकार, भारत में संविधान के विकास की अगर प्रक्रिया को देखेंगे तो वो दो अलग-अलग चरण में चलेगी। एक कंपनी के द्वारा बनाया हुआ कानून जो सत्रह सौ तिहत्तर से शुरू हो जाएगा और चलेगा कब तक, अठारह सौ तिरपन तक। ठीक है, आप अठारह सौ सत्तावन भी कह सकते हो क्योंकि रेगुलेट तो सत्तावन तक होगा वो। और अगर हम लोग बात करें फिर उसके बाद जब कंपनी खत्म हो जाएगी, कंपनी के सारे अधिकार ले लिए जाएंगे, तब वो क्राउन के द्वारा चलाया जाएगा, यानी सरकार के द्वारा, अब ब्रिटिश संसद के द्वारा कानून बनाया जाएगा। तो ये दो अलग-अलग फेज में हम लोग डेवलपमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को, संविधान के विकास को पढ़ेंगे। ठीक, यहीं से भारत की राजनीति में आप देखोगे कि एक राजनीतिक विकास की प्रक्रिया धीरे-धीरे शुरू होना हो शुरू हो जाएगी। सत्रह सौ तिहत्तर, अब देखो हुआ क्या, सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट लाने के पीछे एक बहुत बड़ा कारण था, बंगाल के अंदर जो लूट खसोट मचा रखी थी कंपनी के कर्मचारी, छोटे से लेकर बड़े कर्मचारी तक जो लूट खसोट मचा रखी थी, उस लूट खसोट को रोकने के लिए अब बड़ा जरूरी हो गया था कि पार्लियामेंट, वहां की सरकार कुछ इंटरफियर करे, और इसीलिए सत्रह सौ तिहत्तर में अब कंपनी के द्वारा स्थापित राज्य पर सरकार को चलाने के लिए, नियमों को चलाने के लिए एक कानून पारित किया गया जिसे रेगुलेटिंग एक्ट कहा जाता है। ये रेगुलेटिंग एक्ट कंपनी के द्वारा पास किया जाएगा, बात दूसरी है, लेकिन देखरेख होगी संसद का, यानी कंपनी पर संसद का एक नियंत्रण बना लिया जाएगा। कोई भी कानून बनाओ संसद को जरूर दिखाओ, कोई भी कानून बनाओ पार्लियामेंट को जरूर दिखाओ, कोई भी कानून बनाओ प्रधानमंत्री को जरूर दिखाओ, कोई भी कानून बनाओ तो प्रधानमंत्री के साथ साथ क्राउन को दिखाओ। ठीक है, मतलब अब तुम्हारा, अ, हिसाब किताब नहीं चलेगा कि पता चला इनको लूटो उनको लूटो, उनसे नजराना लो, उनसे गिफ्ट लाओ, तुमको गवर्नर बना दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, ये सब नहीं चलने वाला है।
इन सबको यानी अब अंग्रेजी सत्ता को चलाने के लिए कंपनी के माध्यम से एक कानून लाया गया जिसे रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 18 रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट कहा जाता है। देखो, इस कानून से आप कुछ महत्वपूर्ण बातों को देखोगे, इंपॉर्टेंट चीजों को यहां से आप देखते चले जाएंगे, और वो ये होगा, और वो ये होगा कि यहां से पहली बात, कंपनी के ऊपर एक संसदीय नियंत्रण यानी कि संसद का नियंत्रण हो जाएगा, एक इंपॉर्टेंट चीज। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज आप देखोगे यहां पर, और वो ये कि एक केंद्रीकृत व्यवस्था की शुरुआत की जाएगी, सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन को शुरू किया जाएगा। सीए मतलब सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन, इसकी शुरुआत की जाएगी। फिर वो अलग बात है बेटा, सुप्रीम कोर्ट वगैरह भी पढ़ते चलेंगे, बिल्कुल परेशान मत होना, ठीक है। तो देखो भाई, कंपनी के जितने भी पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन होंगे उसके लिए प्रधानमंत्री यानी कि संसद के का एक तरीके से कंट्रोल किया जाएगा, संसद का उस पर नियंत्रण हो जाएगा। तो इस कानून के द्वारा जो सबसे महत्वपूर्ण बात आएगी वो ये कि भैया संसदीय नियंत्रण हो जाएगा, यानी कि कोई भी कानून बनाओ, कुछ भी करो, संसद को जरूर बताओ। संसद को बताओगे तो इसका मतलब साफ है कि वो इंग्लैंड के राजा रानी जो भी गद्दी पर बैठेगा उसके पास जाएगा, ठीक। इस वक्त जब ये कानून पारित किया गया तो कुछ फैक्ट यहीं पर लगे हाथ आप याद करते चलिएगा। प्रधानमंत्री जिन्हें लॉर्ड नॉर्थब्रुक कहा जाएगा, जब 1773 का कानून पारित होगा, रेगुलेटिंग एक्ट पारित होगा, तो ध्यान रखिएगा कि लॉर्ड नॉर्थब्रुक वो प्रधानमंत्री हो जाएंगे और जॉर्ज थर्ड वो क्राउन हो जाएंगे। ये कुछ फैक्ट हैं जो कि आपको याद करने पड़ेंगे, याद करते चलिएगा। बाकी तो आप लोगों को मिल ही जाएगा क्लास के दौरान, हम लोग दे ही रहे हैं, चर्चा कर ही रहे हैं, ठीक। तो संसदीय नियंत्रण बहुत बड़ी बात, साथ ही साथ वो कंपनी जिसका नाम ईस्ट इंडिया, हाँ हाँ ठीक है, बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आएगा बेटा साइमा, बिल्कुल परेशान मत होना, सवाल इसी तरह के आएंगे, ठीक है, सवाल इसी तरह के आएंगे बेटा, ठीक है, परेशान बिल्कुल मत होना। चलो भाई, तो कंपनी को अब एक अधिकार दिया गया कि भाई कंपनी अगले 20 सालों तक के लिए, अगले 20 सालों तक के लिए व्यापार करेगी, यानी एकाधिकार, मोनोपोली। इंग्लैंड से, यूनाइटेड किंगडम से कोई और दूसरी कंपनी नहीं आएगी भारत में व्यापार करने के लिए, ठीक है ना, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो अब 20-20 साल का जो एक्सटेंशन किया जाएगा वो आगे बढ़ाया जाएगा, वो बात दूसरी रहेगी कि संसद के द्वारा अब कंपनी के ऊपर शिकंजा कसता चला जाएगा और धीरे-धीरे करके आप देखोगे, आप देखोगे कि वो शिकंजा 1833 में इतना कड़ा हो जाएगा कि अठारह तक आते आते वो काम ही खत्म कर दिया जाएगा।
ठीक है, वो काम ही खत्म कर दिया जाएगा। तो इसका प्रभाव बहुत बुरी आने वाले समय में बड़ा प्रभाव पड़ने वाला है। ठीक, रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से अंग्रेजी सरकार, संसद धीरे धीरे कंपनी के ऊपर अपना नियंत्रण बनाएगी। अचानक तो खत्म नहीं होगी, अचानक तो खत्म नहीं होगी, धीरे धीरे करके होगी, वो धीरे धीरे किया जाएगा। अच्छा, मैंने एक आपको बात बताया था कि साहब सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन, अच्छा बहुत बढ़िया राहुल, सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो केंद्रीकृत प्रशासन की स्थापना किया गया। भारत में एक कोई एकीकृत अधिकारी बना दो भाई, भारत में कोई एक ऐसा अधिकारी बनाओ जो सारे निर्णय ले सके, ठीक है। और भारत उस वक्त का भारत कहाँ है, उस वक्त के भारत की अगर बात करेंगे तो वो आपका बंगाल, कलकत्ता और मद्रास, यहीं तक सीमित है भारत का उस समय का कंपनी वाला या ब्रिटिश प्रोविंसेस की अगर बात करें तो बस उस वक्त के भारत के लिए इन तीन प्रेसिडेंसीज के लिए कोई एक आदमी बैठाओ जो कि बड़ा फैसला ले सके, क्योंकि अगर तीन लोग बैठाओगे तीन जगहों पर तो वो तीन अलग-अलग फैसले लेंगे और तीन अलग-अलग फैसले का मतलब हो जाता है अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारना। तो बेहतर है किसी एक को ऑथराइज्ड कर दो भाई। इसीलिए यहां पर आप देखोगे कि गवर्नर, सेकंड इंपॉर्टेंट पार्ट अगर आप देखोगे इस एक्ट को लेकर, तो गवर्नर का पद जो था अब उसे बदल दिया गया। गवर्नर ऑफ बंगाल को अब बना दिया जाएगा governor general of Bengal. Governor general को अब गवर्नर को बना दिया गया गवर्नर जनरल। ध्यान रखिएगा, इसे हम लोग शॉर्ट फॉर्म में आगे चलकर पढ़ते चलेंगे। जी जी, गवर्नर जनरल, ठीक है। तो गवर्नर जनरल अब आपका बना दिया गया सर्वे सर्वा और वही फैसला करेगा, यानी एकीकृत व्यवस्था। बिल्कुल सही कह सकते हो बेटा, पापा जी बना दिए गए, बिल्कुल सही कहा राजेंद्र, एक तरीके से पापा जी बना दिए गए, वही फैसला करेंगे, बिल्कुल सही। चलो भाई, साथ ही साथ आप एक और इंपॉर्टेंट पार्ट देखेंगे और वो ये कि गवर्नर जनरल के ऊपर भी एक तरीके से सलाहकारी, गवर्नर जनरल को भी एक एडवाइजरी काउंसिल की तरह से बनाया गया, जिसे आप एग्जीक्यूटिव काउंसिल कह सकते हो, ठीक है। तो गवर्नर जनरल की सहायता के लिए एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बना दिया गया, कार्यकारी परिषद। और आगे ध्यान रखिएगा, यही कार्यकारी परिषद जो है, यही कार्यकारी परिषद जो है आने वाले समय में संसद बनेगा भारत के अंदर। 1919 के कानून तक अगर हम लोग चले जाएं, अरे राजेंद्र राठौर बेटा कि आ, कौन से पापा को याद कर रहे हो पहले तो ये बताओ भाई, है ना, किस पापा को याद कर रहे हो, ठीक है। तो अब बंद कर दो, बहुत ज्यादा बार पापा पापा लिख दिया, रहने दो भाई, ठीक है। हाँ, अब वो हमें भी नहीं समझ में आ रहा कि तुम किस रेफरेंस में पापा की बात कर रहे हो, वास्तव में सर चकराने लगा। तो भैया ठहर जाओ, रुक जाओ, है ना। हाँ, एक बार लिख दिया, बहुत अच्छी बात है।
ठीक है, बहुत बढ़िया है। चलो अब आगे आ, इतना समझ में आया कि तुमको समझ में आ गया, ज्यादा समझ में आ गया। इतनी बार करने का मतलब लग रहा है कि ज्यादा समझ में आ गया, तो इतना ज्यादा भी समझने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। ठीक, तो अब हमारे गवर्नर जनरल के लिए एक कार्यकारी परिषद बना दिया गया, एग्जीक्यूटिव काउंसिल बना दिया। यही एग्जीक्यूटिव 1919 के कानून में संसद के तौर पर संसद के पुराने रूप में दिखाई पड़ेगी। जब हम लोग पढ़ेंगे तो आपको बताएंगे। वहां से इसको दो अलग-अलग हाउस में बनाया जाएगा। ठीक है, हमको पापा बोल रहे हैं, चलो अरे हमको बोल रहे हैं तो एक ही बार बोलो भाई, दो बार बोल लो, है ना। हाँ, इतनी बार बोलने की क्या जरूरत है भाई। ठीक है, चलो। और इस काउंसिल में अब देखो चार सदस्यों को जोड़ दिया। अब इन चार सदस्यों के नाम आप देख लीजिएगा, वैसे आप लोगों को नाम पता है, वो है क्लैवरिंग, मोनसन, रिचर्ड बॉवेल और फिलिप फ्रांसिस। ये नाम आप याद कर लीजिएगा, कहीं पर लिखकर नोट कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, क्योंकि कई बार पूछा जाता है कि 1773 के एग्जीक्यूटिव काउंसिल के कौन-कौन मेंबर थे या कौन मेंबर नहीं था, तो दोनों में से एक पूछा जाएगा। अगर नाम याद होंगे तो हम बता सकते हैं कि कौन मेंबर था, और नाम याद नहीं हो मतलब याद रहेगा तो हम ये भी बता सकते हैं कि कौन मेंबर नहीं था, दोनों बातें बता सकते हैं। तो अब एक तरीके से आप देखोगे बहुमत का प्रावधान कर दिया गया, चार लोग ये और एक गवर्नर जनरल, यानी कुल मिलाकर किसी भी मुद्दे पर डिसीजन लिया जाएगा पांच लोगों के द्वारा, पांच लोगों के द्वारा डिसीजन लिया जाएगा। अब पांच लोगों में देखो भाई, ऐसा तो हो नहीं सकता कि कोई मत डाले तो ढाई ढाई वाला हो जाए ना, ऐसा होगा ही नहीं। तीन दो चलेगा, एक चार चलेगा, पांच जीरो चलेगा, लेकिन ढाई ढाई नहीं चलेगा। यानी कहीं पर अगर मान लेते हैं कि किसी मुद्दे पर एक पक्ष पर तीन लोगों ने वोट किया और एक पक्ष पर दो लोगों ने किया, तो भाई जो बहुमत होगा मतलब तीन लोगों वाली बातों को मान लिया जाएगा और दो लोगों वाली बात को खत्म कर दिया जाएगा। यही कॉन्सेप्ट बना दिया। आज भी यही चल रहा है, देखो आज भी यही चल रहा है, संसद में हमारे बहुमत का प्रावधान चलता है, यही चल रहा है बिल्कुल, है कि नहीं। मान लेते हैं कि किसी मुद्दे पर सौ लोग हैं, इक्यावन लोगों ने हां बोल दिया, ठीक है, पास हो गया। अगर इक्यावन लोगों ने ना बोल दिया तो भैया नमस्ते कर लेना है, यही तो प्रोसेस है। तो एक तरीके से देखा जाए तो संसदीय व्यवस्था का प्रावधान कर दिया गया। और यहीं से आप देखोगे जो मैं आपसे बता रहा था कि सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन, केंद्रीकृत व्यवस्था की शुरुआत की गई। वो कैसे? वो ऐसे कि अब हमारे मद्रास का गवर्नर और बंबई का गवर्नर जो होगा वो ला दिया गया किसके अंतर्गत? गवर्नर जनरल के अंतर्गत ला दिया गया, जीजी के अंतर्गत ला दिया गया। यानी बंगाल का गवर्नर, सॉरी मद्रास का गवर्नर और बंबई का गवर्नर कोई अलग फैसला नहीं करेगा, वो जो भी फैसला करेगा वो एक बार गवर्नर जनरल को बताएगा कि सर ये बात है, ये फैसला है, ये है और ये है, अब आप बताओ, अब गवर्नर जनरल के द्वारा उसे काउंसिल में प्रस्तुत किया जाएगा, भाई बंबई का ये इशू है, अब इस पर सब लोग फैसला करें तो बहुमत के आधार पर फैसला हो जाएगा, ठीक है ना। यानी एक तरीके से देखा जाए, हाँ एक तरीके से देखा जाए तो एक व्यवस्था शुरू कर दी गई जहां पर बहुमत का प्रावधान रख दिया गया और भारतीय वर्तमान संविधान में भी आप देखोगे कि यह प्रावधान दिखाई पड़ेगा, ठीक। अब इसी से जुड़े कुछ और बातों को बढ़ाया जाए, जैसे हाँ बिल्कुल बेटा साइमा, बिल्कुल आप लीव करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, तबीयत खराब हो गई है तो आप अपने सेहत का ध्यान रखो। सबसे पहले शरीर है, हेल्थ इज वेल्थ, तो सबसे पहले शरीर है, फिर उसके बाद रुपया पैसा नाम प्रसिद्धि सब है, ठीक है। चलो जल्दी से ठीक हो जाओ बेटा, अपनी सेहत का ध्यान रखो। चलो भाई अब देखो, इस कानून के तहत यानी कि रेगुलेटिंग एक्ट के तहत अगर देखा जाए तो एक काम और किया गया, वो ये कि जिसे हम लोग कहते हैं नहीं सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं, सुप्रीम कोर्ट यानी कि सर्वोच्च न्यायालय का प्रावधान किया गया। 1773 में प्रोविजन किया गया है सुप्रीम कोर्ट का, ध्यान रखिएगा 1773 में प्रोविजन किया गया है सुप्रीम कोर्ट का, बना नहीं है, ध्यान रखिएगा बना नहीं है, बनाया कब जाएगा? सुप्रीम कोर्ट का प्रोविजन आया 1773 में, लेकिन सत्रह सौ चौरासी से सुप्रीम कोर्ट काम करना शुरू करेगा। यानी एक कानून बना दिया गया, भाई जैसे खाना बनाने गए तो पहले भाई सब्जी इकट्ठा कर लेते हैं, ठीक है, सब्जी इकट्ठा कर लेते हैं और फिर उसके बाद बना लिया जाएगा। तो अब शुरुआत की गई सब्जी बनाने की तैयारी को लेकर, तो सब्जी वगैरह इकट्ठा कर लिया गया, बाजार से खरीद लिया गया, अब उसको बना लिया जाएगा। तो सत्रह सौ चौरासी में इस सुप्रीम कोर्ट को बनाया जाएगा और सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस बनाए जाएंगे उनका नाम हो जाएगा एलिजा इम्पे। एक और यहीं पर आपको बात बता देता हूं, अभी बेटा नमस्ते, एक बात और आपको लगे हाथ बता देता हूं, पहली चॉइस एलिजा इम्पे नहीं थे बेटा, पहली चॉइस एलिजा इम्पे नहीं थे, पहली चॉइस तो विलियम जोन्स थे। इस उच्चतम न्यायालय के, इस सुप्रीम कोर्ट के, इस सुप्रीम कोर्ट के जो सबसे पहले चॉइस हुआ करते थे ईस्ट इंडिया कंपनी की, वो तो चॉइस थे विलियम जोन्स। लेकिन विलियम जोन्स ने कहा ना सर नमस्ते, मैं नहीं चाहता, मैं कुछ और करना चाहता हूं। तो ठीक है भैया, तब एलिजा इम्पे साहब का नाम आया। तो एलिजा इम्पे बन गए मुख्य न्यायाधीश और उनका साथ देने के लिए तीन और लोगों को अन्य न्यायाधीश के तौर पर नियुक्त कर दिया गया। इस कानून में एक और काम किया गया था, वो काम ये कि सैलरी बहुत तेज बढ़ा दी गई थी। बेईमानी ना हो, लोग अपने सैलरी से संतुष्ट हो, तो गवर्नर जनरल की सैलरी जो आप उस जमाने में अगर सुनेंगे तो governor general, sorry, governor general की सैलरी जो है वो बना दी गई थी पच्चीस हजार पाउंड, पच्चीस हजार पाउंड कर दिया गया था। ठीक है, जो आपके बंबई और मद्रास के गवर्नर हैं, गवर्नर, उनकी सैलरी कर दी गई थी टेन थाउजेंड पॉइंट पाउंड।
और अगर हम लोग अपने मुख्य न्यायाधीश की बात करते हैं तो मुख्य न्यायाधीश को लेकर उनकी सैलरी कर दी गई थी 8000 पाउंड और अन्य न्यायाधीशों का सैलरी कर दिया गया था 6000 पाउंड, हाई पेड कर दिया गया। देखो उसके पीछे बड़ा कारण है भाई, नौकरी कर रहे हैं, अच्छी तनख्वाह मिलेगी तो आदमी बेईमानी नहीं करेगा, और अगर तनख्वाह कम मिलेगी तो स्वाभाविक सी बात है वो भ्रष्टाचार में लग जाएगा। तो इसीलिए ब्रिटिश पार्लियामेंट ने एक बड़ा फैसला किया कि भैया एक काम करो, सैलरी बढ़ा दो, और कंपनी ने उस काम को कर दिया, तो हाई पेड सैलरी कर दिया गया। भाई देखो सीधी सी बात है, आप काम करा रहे हो, ईमानदारी से काम करा दो तो बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है ना। तो लगभग लगभग खूब सैलरी बढ़ा दिया गया। गवर्नर जनरल आ, को अगर हम लोग बात करें तो हमारे चीफ जस्टिस बनाए गए एलिजा इम्पे, और इनके साथ में तीन और लोग, तीन और लोगों को जोड़ दिया गया। अब नाम देखो बेटा याद कर लेना, जॉन हाइड है, रॉबर्ट चैम्बर्स है और आपका स्टीफन सीजर लेमेस्ट्रे। और ध्यान रखिएगा लेमेस्ट्रे वाला सवाल पूछा जा चुका है, इससे पहले पीसीएस की परीक्षाओं में पूछा गया था। जो पहली सुप्रीम कोर्ट बनी थी अकॉर्डिंग टू रेगुलेटिंग एक्ट, उसमें जो न्यायाधीश शामिल हुए थे उनमें कौन-कौन थे, ठीक है, या कौन-कौन नहीं था, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो, तो कुल मिलाकर इन तीन लोगों को अन्य न्यायाधीश के तौर पर बना दिया गया। और अगर ध्यान रखिएगा, और अगर ध्यान रखिएगा, ये व्यवस्था आज भी चल रही है, आज भी हमारे सुप्रीम कोर्ट में आज भी व्यवस्था चल रही है। एक चीफ जस्टिस है और उनके साथ 33 अदर आपके जजेस हैं, ये व्यवस्था आज भी चल रही है। तो कहीं ना कहीं ये सारी चीजों को स्थापित कर दिया गया इस कानून के तहत में, ठीक है ना। अच्छा भाई, इसी बीच अगर हम लोग बीच में एक और बात करें, सत्रह सौ चौरासी के एक्ट से पहले एक बात करता हूँ, 1781 का एक्ट आया था जिसे एक्ट ऑफ सेटलमेंट कहा जाता है। हाँ बेटा देखो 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 देखो, कोई कोई परेशान बिल्कुल मत होना, बिल्कुल मत हो इमरान परेशान। 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में प्रोविजन किया गया कि एक सुप्रीम कोर्ट होगा, ठीक है, ध्यान रखना। 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में प्रोविजन किया गया कि सुप्रीम कोर्ट होगा। सत्रह सौ चौहत्तर से 1774 से वो सुप्रीम कोर्ट काम करने लगा, ठीक है। तो ये कहा गया कि भैया 1773 में कहा गया कि भाई मामलों को सुनने के लिए, जानने के लिए एक न्यायिक व्यवस्था बनाया जाए, वो प्रोविजन किया गया और प्रोविजन पर एग्जीक्यूट किया गया 1774 में, ठीक है बेटा।
ठीक है, क्या मैंने कोई और ईयर बोल दिया था क्या? मैंने सुप्रीम कोर्ट के लिए कोई और ईयर मेंशन कर दिया था क्या बेटा? ऐसा हो सकता हो कि मैं जल्दीबाजी में बोल गया हूँ, दिमाग में चल रहा हो सत्रह सौ चौहत्तर और मैं कुछ और बोल गया हूँ। ऐसा कुछ, ऐसा कुछ हुआ है क्या? मैंने कुछ गलत बोल दिया था क्या? बता दीजिएगा, बता दीजिएगा। तो देखो भाई सत्रह सौ इक्यासी में आया एक जिसे कहते हैं एक्ट ऑफ सेटलमेंट, जिसे हमको लोग कहते हैं संशोधनात्मक, संशोधन करने वाला कानून लाया गया। ठीक है, कोई खास बातें उसमें नहीं है, उनमें प्रमुख बात यह किया गया जो एक्ट ऑफ सेटलमेंट में आता है कि जो सत्रह सौ तिहत्तर की रेगुलेटिंग एक्ट की कमियाँ थी, उन कमियों को, अच्छा मैंने सत्रह सौ चौरासी बोल दिया था, नहीं मैं समझ में आया, इमरान का जब आ, सवाल आ गया ना तो मैं समझ आया था कि मैं कुछ गलत बोल गया हूँ, मुझे ऐसा लगा। ठीक है, तो बेटा 1774 है, इट शुड बी पॉसिबल कि मैं गलत बोल गया हूँ, उसके लिए मैं माफी चाहूँगा। अच्छा गलती हो गई होगी बेटा, हाँ ठीक है, बाकी तो आप लोग समझदार है ही हो बच्चे, गलती समझ गए होंगे। इट शुड बी पॉसिबल कि मेरे मुँह से 1784 निकल गया होगा, ठीक है, लेकिन वो 1774 है बेटा, 1774 है, मैं गलती से बोल गया हूँ, मैं मान लेता हूँ उस बात को, ऐसा हो जाता है मेरे साथ, कई बार हो चुका है, ठीक है, बाकी आप लोग समझदार हैं। तो 1774 में सुप्रीम कोर्ट काम करने लगा। अब ठीक है बेटा, अब तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई सत्रह सौ इक्यासी में जिसे हम लोग कहते हैं एक्ट ऑफ सेटलमेंट आया, एक्ट ऑफ सेटलमेंट से जो कमियाँ हैं उन कमियों को दूर किया गया, जिसके तहत कुछ प्रावधान भी कर दिए गए, और वो प्रावधान ये कर दिया गया कि भाई देखो गवर्नर जनरल और हमारे जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर हैं उनको अब सुप्रीम कोर्ट की अधिकारिता के क्षेत्र से बाहर रखा गया। मतलब भाई तुम लोग कुछ काम करोगे तो तुम्हारे काम के लिए सुप्रीम कोर्ट में कोई सुनवाई नहीं होगी, जैसे आजकल होता है कि राष्ट्रपति को के द्वारा उसके द्वारा किए गए काम को, ऑफिशियल वर्क को लेकर आप किसी भी कोर्ट में नहीं जा सकते कि साहब राष्ट्रपति महोदय ने ये वाला काम क्यों कर दिया, वो वाला काम क्यों कर दिया, ठीक है ना। यानी आप राष्ट्रपति जी के द्वारा किए गए कर्तव्यों को लेकर किसी भी कोर्ट में जाकर मामला दर्ज नहीं कर सकते। इसी तरह से राज्यपाल का है कि राज्य का राज्यपाल अगर कोई आधिकारिक कार्य करता है तो उसको आप कहीं पर चैलेंज नहीं कर पाएँगे। वो प्रोविजन देखो यहीं से आया है, सत्रह सौ इक्यासी में कर दिया गया, गवर्नर जनरल अधिकार क्षेत्र से बाहर चले गए, एग्जीक्यूटिव काउंसिल अधिकार क्षेत्र से बाहर चला गया, रेवेन्यू पार्ट अधिकार क्षेत्र से बाहर कर दिया गया। तो कुछ सुधार किए गए सत्रह सौ इक्यासी वाले में, कोई बहुत बड़े प्रोविजन नहीं थे इसलिए मैंने उसको वहाँ पर जगह नहीं दिया। सत्रह सौ चौरासी अगला बड़ा कानून आता है जिसे हम लोग पिट्स इंडिया एक्ट के नाम पर जानते हैं। देखो हुआ क्या था, वैसे ये कानून जिसे पिट्स इंडिया एक्ट कहा जाता है, ये कानून तो लेकर आने वाले थे, ये कानून तो लेकर आने वाले थे जो पहले वाले प्रधानमंत्री थे, जिनको हम लोग आ, जल्दी से मुझे नाम बताइएगा, मैं मिस कर रहा हूं नाम को। इनसे पहले वाले जो विलियम पिट से पहले प्रधानमंत्री थे, उनका देखो नाम एकदम से दिमाग से उतर गया, आपको याद आए तो मुझे बता दीजिए जरा। तो पहले वाले प्रधानमंत्री इस कानून, इस संशोधन को लेकर आने वाले थे, लेकिन संसद के अंदर, हाउस ऑफ कॉमन्स के अंदर उनका बहुमत उस मुद्दे पर पड़ गया कम और उनको देना पड़ गया इस्तीफा। अब विलियम पिट साहब ने अपना बहुमत साबित कर दिया। हाँ बेटा, सुप्रीम कोर्ट इंडियन पीपल के लिए बिल्कुल है, बिल्कुल है, भारतीयों के लिए है, बिल्कुल है बेटा। नहीं नहीं, लॉर्ड नॉर्थ नहीं थे बेटा, आ, उनका नाम देखो मैं भूल गया इस वक्त, एकदम दिमाग से उतर गया है। हम्म, लॉर्ड नॉर्थ नहीं थे बेटा, वो आ, कोई और थे। चलो याद आएगा तो बता दूंगा, ठीक है, चलो याद आएगा तो बता दूंगा, अभी एकदम दिमाग से उतर गया है मेरे, ठीक है। शुड बी पॉसिबल कि नॉर्थ ब्रुक ही रहे हो, दिमाग से बिल्कुल उतर गया है। चलो याद आएगा तो बता दूंगा, आज नहीं तो कल बता दूंगा, ठीक, परेशान मत होना। तो पहले वाले प्रधानमंत्री ने जब मामला रखा इस कानून को लेकर, संशोधन को लेकर, सरकार गिर पड़ी, मतलब उनको बहुमत कम मिला तो उनको इस्तीफा देना पड़ गया। विलियम पिट ने अपना बहुमत साबित कर दिया और अब इन्होंने उसी वाले प्रावधानों को जो पहले वाले प्रधानमंत्री लेकर आ रहे थे, जिनका पारित नहीं हो पाया, इस्तीफा देना पड़ गया, अब वो लेकर चले आए कानून को, है ना। विलियम पिट ने पारित करा दिया। और इस कानून की खास बात देखिएगा, ये इकलौता ऐसा कानून है अंग्रेजी कंपनी का जो कि वहां के प्रधानमंत्री के नाम पर चलाया गया। इसके पहले और इसके बाद कोई भी ऐसा कानून आप नहीं पाओगे जो कि इंग्लैंड के प्रधानमंत्री के नाम पर आया हो। इससे पहले भी नहीं, उसके बाद भी नहीं, आपको कहीं नहीं दिखाई पड़ेगा। एकमात्र कानून जो इंग्लैंड के प्रधानमंत्री के नाम पर चला था, that is Pitt's India Act, ठीक है। चलो भाई, तो कानून को लाया गया और इसमें एक काम किया गया, और वो काम ये किया गया कि कंपनी के जो कॉमर्शियल राइट है और जो पॉलिटिकल एक्शन है उनको सेपरेट कर दिया गया। एक तरीके से देखा जाए तो थोड़ा पावर सेपरेशन पॉलिसी, हाँ, जिसे कहते हैं ना शक्ति का पृथक्करण सिद्धांत करने का बात रखा गया, कुछ एक तरीके से शक्तियों को सीमित करने का, यहीं से शुरुआत होगी बेटा, यहीं से शुरुआत होगी कंपनी के ऊपर कंट्रोल करने का। धीरे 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 करके ये कंट्रोल इतना ज्यादा हो जाएगा कि कंपनी को अठारह सौ सत्तावन में बंद कर दिया जाएगा। उसकी शुरुआत है, देखो भाई, सामने वाले व्यक्ति के को पंजड़े पिंजड़े में कसने के लिए पिंजड़ा डालने का शुरुआत कर दिया गया है, ठीक। चलो भाई, तो कहा गया कि कंपनी के जो कॉमर्शियल मामले होंगे और कंपनी के जो पॉलिटिकल मामले होंगे उसके लिए दो अलग-अलग बोर्ड बना दिए गए। मतलब कि अगर पॉलिटिकल जो बॉडी होगी, बोर्ड ऑफ कंट्रोल जिसे कहा जाए, बीओसी, बोर्ड ऑफ कंट्रोल जिसे कहा जाएगा, ये बन जाएगा पॉलिटिकल अफेयर को देखेगा, ये आदि राजनीतिक मुद्दों को, किसके किसके साथ समझौता करना है, किसके किसके साथ समझौता नहीं करना है, किससे लड़ाई करनी है, किससे लड़ाई नहीं करनी है, ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल देखेगा। और जो भी व्यापारिक मामले होंगे, यस बहुत बढ़िया, बिल्कुल पूजा सही कहा बेटा, वो फॉक्स हुआ करते थे, बहुत बढ़िया, शुक्रिया बेटा, बहुत बहुत धन्यवाद पूजा। फॉक्स थे, इससे पहले जो पिट्स इंडिया एक्ट से पहले विलियम पिट से प्रधानमंत्री जो थे वो मिस्टर फॉक्स थे, जिनकी सरकार गिर गई थी। बहुत बहुत धन्यवाद बच्चे, बड़ी देर से कोशिश कर रहा था नाम याद हो जाए, याद हो जाए, याद ही नहीं हो रहा था। तो मिस्टर लोमड़ी महोदय हुआ करते थे। नसरीन बेटा, नौशाद बेटा नमस्ते, गुड इवनिंग। ठीक, तो पॉलिटिकल मामले देखेगा बोर्ड ऑफ कंट्रोल, और कॉमर्शियल मामलों को देखेगा आपका कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, यानी कि कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो है वो कॉमर्शियल मामलों को देखेगा और वो जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल होगा वो पॉलिटिकल इश्यूज को देखेगा। एक तरीके से अगर आप देखा जाए तो कंपनी के ऊपर नियंत्रण और कंपनी के ऊपर नियंत्रण के साथ साथ आप देखोगे दो दल बना दिए जाएँगे और दोनों से बराबर पूछा जाएगा क्या हुआ, किसके साथ समझौता किया, क्या क्या बात हुई, और इनको पूरी डिटेल देनी पड़ेगी पार्लियामेंट को, पूरी डिटेल देनी पड़ेगी पार्लियामेंट को। ठीक है, इस अधिनियम की अगर पिट्स इंडिया एक्ट की बात करते हैं तो दो महत्वपूर्ण बातें यहाँ पर, दो कारण आपको दिखाई पड़ेंगे। एक, कंपनी, भारत में कंपनी के अधीन जितना भी इलाका आता है अब उसको बोला जाएगा वो एक तरीके से ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र हो जाएगा, उसे ब्रिटिश आधिपत्य वाला बताया जाएगा कि इस पर भाई ब्रिटिश टेरिटरी के तौर पर आ जाएगा। ठीक है, दूसरी, ब्रिटिश सरकार को कंपनी के जितने भी कार्य होंगे उस पर पूरा नियंत्रण दे दिया जाएगा। मैंने क्या बोला था, शिकंजा कसा जा रहा है और जिसको कसते कसते एक दिन गर्दन कस दी जाएगी, वो आने वाले समय में होगा। ठीक, पहली बार कंपनी की सारी संपत्तियों को भारत के ब्रिटिश संपत्तियाँ कहा जाएगा, यानी संसद का दायरा फिर बढ़ गया, कंपनी को धीरे धीरे समेटा जाने लगा और जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल के मेंबर होंगे वो आमतौर पर जो वहाँ की पॉलिटिकल पार्टी होगी उससे जुड़े हुए व्यक्ति होंगे, क्योंकि राजनीतिक मामले हैं ना, तो वो समय समय पर बता देते रहेंगे और आपको खबर करते रहेंगे सर ये और सर वो, क्योंकि राजनीतिक मामला संभाले रखना है और कंट्रोल बनाकर रखना है, तो इसीलिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल वाले जो मेंबर चलेंगे वो अधिकांश तौर पर आपको दिखाई पड़ेंगे राजनीतिक तौर पर। इसी तरह से अगर बात करते हैं अठारह सौ सत्तावन का जब कानून आएगा ना, तो उसमें भी जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल होंगे आपके, स्टैनले साहब, वो उस कानून को प्रस्तुत करने का काम करेंगे। वो बोर्ड ऑफ कंट्रोल के ही अध्यक्ष के तौर पर काम कर चुके हैं, ठीक है। गवर्नर जनरल की काउंसिल के मेंबर्स को कम कर दिया गया, जो कि सदस्य संख्या चार हुआ करती थी, इसे घटाकर तीन कर दिया गया, ठीक है। इसे गवर्नर जनरल की जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसके मेंबर को कम कर दिया गया है, उसे कम करके चार की जगह पर तीन कर दिया गया, ठीक। सत्रह सौ छियासी का यानी दो साल बाद ही फिर से एक कानून लाया गया जिसके तहत एक काम किया गया, और वो काम ये किया गया, गवर्नर जनरल जो लॉर्ड कॉर्नवालिस बन गए थे ना, विलियम बेंटिंक, वॉरेन हेस्टिंग्स तो चले गए, उनकी जगह पर कॉर्नवालिस आए, तो कॉर्नवालिस गवर्नर जनरल तो होगा ही, साथ ही साथ उसे चीफ कमांडर का भी जिम्मेदारी दे दिया जाएगा, मुख्य सेनापति भी बना दिया जाएगा। मतलब एक व्यक्ति के पास दो शक्तियां, और कॉर्नवालिस विलियम पिट के थोड़े पसंदीदा व्यक्ति भी हैं, तो उनके साथ एक अलग सा राजनीतिक संबंध भी है। और कॉर्नवालिस अमेरिका के गवर्नर जनरल का काम करके लौट भी चुके, ठीक है, तो थोड़ा सा उनके पर भरोसा था, उनके कामों को लेकर भरोसा था, इसलिए विलियम पिट ने उन पर भरोसा दिखाया और उनको मुख्य सेनापति का पद देते हुए अब युद्ध करना, संधि करना, इन सब का अधिकार एक तरीके से कॉर्नवालिस को दे दिया गया। गवर्नर जनरल किसी विशेष स्पेशल कंडीशन में काउंसिल के द्वारा लिए गए डिसीजन को खत्म कर सकता है और लागू भी कर सकता है। अब देखो, कौन जो गवर्नर जनरल है उसके पद को ताकतवर बनाया गया, ये विश्वास है कॉर्नवालिस के ऊपर, उसी के तहत इस काम को किया गया है कि कॉर्नवालिस इतना योग्य है, हाँ वो इतना योग्य है कि उसको इतने इतने अधिकार दे दिए जाए। और कॉर्नवालिस को अपना हम लोग याद करें तो उसे father of police services in India कहा जाता है, ठीक है, father of police services Cornwallis. बेटा कॉर्नवालिस लिख देता हूं, लिख देता हूं, लिख देता हूं बेटा अंशिका, परेशान मत होना, कॉर्नवालिस, ठीक है, he was governor general of Bengal, ठीक है, तो उसे पावरफुल बनाया गया है, ठीक। चलो भाई, इस कानून के तहत ढेर सारे अधिकार दे दिए गए, ढेर सारे फैसले लिए गए, father of police services, father of civil services, ऐसे बहुत सारे काम। रेवेन्यू का भी अधिकार, सारे निर्णय आ गए, तो रेवेन्यू के भी अधिकार इसके पास आ गए, परमानेंट सेटलमेंट, हम लोग ने ये सारी चीजें जब हम लोग हिस्ट्री पढ़ रहे थे तो हम लोग ने वहां पर पढ़ा था। सत्रह सौ तिरानवे चार्टर एक्ट फिर से लाया गया। इसका एक सिर्फ बड़ा कारण था वो साहब ये कि सत्रह सौ तिहत्तर में कंपनी को दिए गए 20 साल के अधिकार को अब एक्सटेंड करना था अगले 20 सालों के लिए। तो तय सी बात है सत्रह सौ तिरानवे में तो कानून आना ही आना था। तो 1793 में कानून आया कि कंपनी के व्यापारिक अधिकारों को अगले 20 सालों के लिए बढ़ा दिया जाए, तो इस उद्देश्य से कानून आया। साथ ही साथ बोर्ड ऑफ कंट्रोल के सदस्यों, अब देखो अब भारत के ऊपर किस तरह से, कंपनी के ऊपर किस तरह से बोझा डाला जाएगा। बोर्ड ऑफ कंट्रोल के बोर्ड ऑफ कंट्रोल के सदस्यों को और उसके कर्मचारियों का जो वेतन होगा वो इंडियन रेवेन्यू से दिया जाएगा। जो भारत से रेवेन्यू कलेक्ट हो रहा है, जो कहां जा रहा है, कंपनी के झोले में जा रहा है। तो भैया इन सदस्यों को जो वेतन दिया जाएगा वो इंडियन रेवेन्यू, एक तरीके से देखा जाए तो भारत पर, भारतीयों पर एक आर्थिक बोझ डालने का प्रयास किया जाएगा। एक और काम किया गया, मुख्य सेनापति जो आपके हुआ करते थे, मुख्य सेनापति को गवर्नर जनरल की काउंसिल का ऑटोमेटिक जो मेंबर होने का अधिकार प्राप्त था वो समाप्त कर दिया जाएगा। ठीक है, हाँ, वो समाप्त कर दिया जाएगा ऑटोमेटिक। पहले गवर्नर जनरल ही था, तो अब एक तरीके से उसे थोड़ा सा अलग कर दिया गया। इसको लेकर थोड़े विरोध प्रतिरोध हुए थे, इस बात को ध्यान में रखते हुए इस कानून को रखा गया। तो आज की क्लास बच्चों यहीं तक रखते हैं, सत्रह सौ तिरानवे तक के ईयर तक का। अगली क्लास कल हम लोग जब करेंगे तो आगे यानी कि 1813 के चार्टर एक्ट से शुरू करते हुए फिर अगले 20 सालों तक के लिए हम लोग चलते चलेंगे। ठीक है, तो कल हम लोग मुलाकात करेंगे। उम्मीद करता हूं कि आज वाली क्लास आपको समझ में आई होगी, अच्छा लगा होगा। ऐसा कुछ भी बहुत बड़ी चीज नहीं थी जो दिमाग से निकल जाए या जो गड़बड़ हो जाए। तो कैसा था बेटा, जल्दी से एक बार अपना रिव्यू दे दीजिएगा कि क्लास कैसी लगी, समझ में आया, जल्दी से बताइएगा बेटा। सत्रह सौ तिरानवे को दोबारा से एक्सप्लेन कर दें, कर देते हैं भाई, कोई दिक्कत नहीं। देखो भाई, सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट को लाने का एकमात्र कारण था, वो ये कारण था कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में जो 20 साल कंपनी के जो ट्रेड राइट की बात कही थी, उनकी अगर बात करते हैं तो उसे 20 साल के लिए बढ़ाया गया था और 20 साल का टेन्योर जो खत्म हो रहा था वो सत्रह सौ तिरानवे में खत्म हो रहा था। तो इस एक्ट को लाने का सिर्फ और सिर्फ एक ही मामला बनता है, सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण बनता है, और वो ये कि भाई व्यापारिक एकाधिकार को बढ़ाना था, साथ ही साथ कुछ चीजों को और जोड़ दिया गया। ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, चलो भाई, अब साथ ही साथ कुछ चीजों को जोड़ दिया गया कि भाई बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कर्मचारियों का जो सैलरी होगा वो इंडियन रेवेन्यू से दिया जाएगा। साथ ही साथ जो सत्रह सौ छियासी के कानून से मुख्य सेनापति का, चीफ कमांडर का जो एक अधिकार हुआ करता था कि वो ऑलरेडी काउंसिल का मेंबर हो जाता था, अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि अब आपके मुख्य सेनापति का जो पद होगा वो धीरे से अलग किया जाएगा, ठीक है। मतलब गवर्नर जनरल जो कॉर्नवालिस को मुख्य सेनापति का पद दिया गया था, अब वो कितनी काम एक साथ कर पाएगा, इसीलिए कहा गया कि भैया इनके ऊपर काम के बोझ को थोड़ा कम किया जाए। और कॉर्नवालिस ने तो कॉर्नवालिस कोड भी लाया था ना, एक व्यक्ति एक पद, तो वो कैसे तोड़ सकता था। इसीलिए जब मुख्य सेनापति के ज़िम्मेदारी किसी और को दिया गया तो उसे ऑटोमेटिक मेंबर के तौर पर नहीं स्वीकार किया गया, ठीक है, ठीक है बेटा। एक्सेप्ट इमरान, समझ में आया बेटा? ठीक है इमरान, जल्दी से बता दो भाई, बाकी बच्चों को तो समझ में आ गया, तो आप भी बता दो, मैंने जो बताया अभी समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी से बताओ बेटा, फिर नमस्ते किया जाए। चलो बहुत बहुत शुक्रिया बेटा शिल्पी, राघव, आ, कुलसुम, अशना, नमस्ते, बहुत बहुत धन्यवाद बच्चे। चलो भाई, तो आज की क्लास बच्चों फिर यहीं तक रखते हैं, कल फिर मुलाकात करेंगे आपसे, और कल की मुलाकात होगी हम लोगों की 1813 के यानी कि सत्रह सौ तिरानवे के बाद वाले एक्ट से, ठीक है। चलो तो बहुत बहुत शुक्रिया बच्चों, बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, best of luck. अपना ध्यान रखिएगा, अपनों का ध्यान रखिएगा।